गाइस आज हम लोग पढ़ने वाले हैं functions के बारे में और relation between a set of inputs having one output each. यानी कि अगर हम लोग एक इनपुट दे रहे हैं और उसके बदले में हमारे पास एक ही आउटपुट आ रही है, एक ही इमेज है, उसका सेकंड इमेज है वो एक ही है, उसको हम लोग फंक्शन कहते होते हैं। ये हमारे पास ए है, इसके अंदर देख रहे हैं हमारे पास तीन वैल्यू एक्स वाई जेड, आगे है बी, इसके अंदर हमारे पास कितनी value one two three four. हमारे पास एक्स के लिए वन है, वाई के लिए टू है, जेड के लिए फोर है, हर एक के लिए वन वन फंक्शन है। ठीक है, वन वन फंक्शन क्या होता है, उसमें आंसर कभी रिपीट नहीं होता। और हमारे पास फंक्शन होता है जिसके अंदर एक वैल्यू एक चीज़ के लिए हो, एक इनपुट के लिए एक आउटपुट हो। लेकिन क्या हमारे पास एक इनपुट के लिए दो आउटपुट हो सकती हैं या नहीं? ऐसा नहीं हो सकता। एक इनपुट के लिए कभी भी हमारे पास दो आउटपुट नहीं होगी, जबकि हमारे पास एक आउटपुट दो चीज़ों के लिए ज़रूर हो सकती है, लेकिन एक इनपुट दो चीज़ों के लिए नहीं हो सकती। ठीक है, तो हमारे पास x square plus y square is equal one, ये जितने भी हमारे पास चीज़ें दी हुई हैं हमारे पास फंक्शन नहीं है। ठीक है, यानी कि सेट ए जो है हमारे पास उसके एलिमेंट्स यूनिक इमेज बनाएंगे। अब देखो हमारे पास वाई और जेड के लिए टू कॉमन है, यानी कि ये हो सकता है, लेकिन ये नहीं है कि टू जो है वो वाई पर भी आए और वाई थ्री पर भी जाए, ऐसा नहीं होगा, एक वैल्यू होगी। ठीक है, यूनिक इमेज, सही हो गया। एक एलिमेंट जो है उसके बाद एक ही आउटपुट होनी चाहिए, यानी कि दो तीन चार इससे ज़्यादा नो, खाली एक आउटपुट होनी चाहिए। तो आप लोग चेक करें कि हमारे पास ये जो नीचे तीन functions दिए हुए हैं ये functions हैं या नहीं है। ठीक है, तो हम लोग किस तरह से चेक कर सकते हैं कि हमारे पास functions हैं या नहीं? हम लोग इसको डिफरेंट तरीके से चेक कर सकते हैं। इसमें से एक तरीका है एक्स की एक वैल्यू दे दें, वाई की एक वैल्यू दे दें, तो देखते हैं हमारे पास कौन सी वैल्यू आएगी। ठीक है, या हम इसको ग्राफ के ज़रिए भी चेक कर सकते हैं। ग्राफ के ज़रिए किस तरह से चेक कर सकते हैं, यानी कि जब हम एक चीज़ का ग्राफ बनाएंगे तो उसकी जो लाइन है वो एक ही जगह पे टच होनी चाहिए, यानी कि दो दो जगह पर टच हो रही हो। ठीक है, यानी कि लाइन ऑफ द ग्राफ जो जिस तरह हमने ये ग्राफ बनाया समझे, तो अगर हमने इसमें से लाइन पास कराई है तो एक जगह पर टच हो रही है, यानी कि इसकी एक इनपुट है एक आउटपुट के लिए। जबकि अगर सर्कल है हमारे पास उसके ऊपर दो जगह पर टच हो रही है तो ये मेरे पास फंक्शन नहीं है। समझ आ गई। तो अब हम लोग इसमें भी देख सकते हैं, देखिए अगर हम लोगों को एग्जांपल दी हुई है f of x is equal to under root x minus one, तो हम लोग एक्स को डिफरेंट वैल्यूज़ देकर इसमें पुट करेंगे तो हमारे पास वैल्यूज़ आ जाएंगी। उसमें हम लोग ग्राफ बना लेंगे, हम देख लेंगे ये फंक्शन है या नहीं, तो ये हमारे पास फंक्शन है। उसके बाद सिंपल इसमें भी हम लोग वैल्यूज़ पुट कर लेंगे और ये भी हमारे पास फंक्शन है। उसके बाद तीसरा है हमारे पास, तो ये भी हमारे पास फंक्शन है, यानी कि इन सारों के यूनिक यूनिक वैल्यूज आ रही है, एक इनपुट पे एक ही आउटपुट आ रही है, यानी ये दो दो आउटपुट्स आ रही हैं, देखें सबकी यूनिक आ रही है। सो इस तरह ये वाले भी हम लोग इनके ग्राफ्स बना लेते होते हैं। तो स्क्वायर का ग्राफ हमारे पास इस तरह यू शेप में होता है। ठीक है, तो ये था हमारे पास ऑल अबाउट functions. उसके बाद हम लोग आगे सेट्स के बारे में पढ़ेंगे कि हमारे पास सेट्स क्या होते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही था।